श्री राम चरणानुरागी Acharya Raj Mishra जी से धर्म, संस्कृति और astrology से संबंधित जानकारी के लिए हमारे YouTube channel Manas Jyotish Gyan को अभी सब्सक्राइब करें और बेल के बटन को क्लिक करें।
जय श्री राम। बहुत स्वागत है आपका आपके अपने खास कार्यक्रम Manas jyotish gyan में। मैं हूं आप सभी के साथ Acharya Raj Mishra. आज फिर एक बार बड़ा सुंदर और बड़ा अच्छा उपाय आप सभी के लिए, जिसका आप लोग लाभ प्राप्त कर पाएं। बहुत सारे ऐसे हमारे दर्शक हैं जो प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं या प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं, कारणवश ना ही प्रॉपर्टी खरीद पा रहे हैं और ना ही प्रॉपर्टी बेच पा रहे हैं। तो ऐसा कोई सुंदर सा उपाय हो जिसके माध्यम से आप प्रॉपर्टी खरीद पाएं या प्रॉपर्टी को बेच पाएं। तो आज एक बड़ा शानदार और बड़ा सुंदर सा उपाय आपके लिए लेकर के आया हूं। आप इसको करेंगे तो आपको निश्चित रूप से लाभ होगा और आपका कार्य बड़ी सुंदरता से हो जाएगा, आपकी प्रॉपर्टी बिक जाएगी। और अगर आप कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, आप नहीं खरीद पा रहे हैं, बार बार योग बनता है मकान खरीदने का लेकिन नहीं हो पा रहा है, तो वो भी आपका काम हो जाएगा। तो प्रॉपर्टी खरीदने के लिए और बेचने के लिए, किराए इत्यादि पर चढ़ाने के लिए इससे सुंदर उपाय नहीं हो सकता है। क्या उपाय है, बड़ा सुंदर बताने जा रहा हूं मैं आपको। क्या करेंगे, आपको बृहस्पतिवार के दिन छियासी एटी सिक्स लौंग लेकर के आना है। बृहस्पतिवार के दिन छियासी लौंग लेकर के आना है और लौंग भी फूल वाली होनी चाहिए, ध्यान रखिए, हर लौंग को प्रॉपर चेक करना है। लौंग आपकी जो है वो प्रॉपर फूल वाली होनी चाहिए, बिना फूल वाली लौंग आपको लेकर के नहीं आना है। तो छियासी लौंग आप लेकर के आएंगे। किस दिन लेकर के आएंगे? बृहस्पतिवार के दिन लेकर के आएंगे, ठीक है। किसी बृहस्पतिवार, चाहे वो शुक्ल पक्ष का हो चाहे वो कृष्ण पक्ष का हो, लेकिन बृहस्पतिवार के दिन लेकर के आना है। और बृहस्पतिवार के दिन उसको ला करके अपने घर में रख लेना है। फिर उसको सोमवार से लेकर आएंगे, बृहस्पतिवार से, लेकिन उपाय प्रारंभ करेंगे सोमवार से। अब सोमवार को दो लौंग आपने पहले दिन सोमवार को दो लौंग आपने उठाया और उठा करके जो भी आसपास भगवान शिव का मंदिर है वहां पर गए, नहा धो करके बड़ी पवित्रता के साथ भगवान शिव का ध्यान करते हुए दोनों लौंग भगवान शिव के ऊपर उठा करके आपने चढ़ा देना है। और लौंग चढ़ाने के बाद श्रद्धापूर्वक हाथ जोड़ करके भगवान शिव को प्रणाम करना है और अपनी प्रॉपर्टी खरीदने या बेचने के लिए भगवान शिव से श्रद्धापूर्वक प्रार्थना करना है कि प्रभु मेरा ये कार्य सफल हो जाए। ऐसी प्रार्थना भगवान शिव से आप करेंगे। अच्छा, ये प्रार्थना करने के बाद क्या करेंगे आप? एक लौंग वहां से, ये प्रार्थना करने के बाद श्रद्धा से प्रार्थना कर लिया, जो भी आपकी मनोकामना है प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने को लेकर के, उसको अपने मन में श्रद्धापूर्वक भगवान शिव को सुना देना है। फिर एक लौंग वहां से उठा कर ले आना है, एक भगवान शिव पर ही चढ़ा रहेगा, ध्यान रखिएगा, एक लौंग उठा लाइएगा, एक लौंग भगवान शिव पर ही चढ़ा रहेगा। अब वापस आएंगे, उस लौंग को उठा करके घर के मंदिर में एक लाल कपड़े कपड़े पर उठा करके रख देंगे, ठीक है, एक लौंग।
अच्छा, ये उपाय फिर अगले दिन इसी प्रकार, सोमवार से स्टार्ट किया, अगले दिन फिर मंगलवार को इसी प्रकार, बुधवार को इसी प्रकार, वीरवार को, फिर ये क्रम चलता रहेगा। और कब तक चलेगा ये क्रम? तिरालीस दिन तक चलेगा, 43 डेज तक, तिरालीस दिन तक ये उपाय आपका प्रॉपर चलना चाहिए। अब तिरालीस दिन तक जब ये करेंगे, तिरालीस दिन तक एक एक लौंग, छियासी लौंग था, छियासी भगवान, तिरालीस भगवान शिव को चढ़ गया, तिरालीस आपके पास वापस आ गया, ठीक है। तो तिरालीस लौंग लेकर के आए और वो लौंग उठाकर हर दिन उसी लाल कपड़े पर रखते जाना है। अब क्या करना है, छियासी दिन, तिरालीस दिन बाद आपको वो जो लौंग आपके घर में रखा हुआ है उस लौंग को पूरी पोटली जो लाल कपड़े में था उसकी एक पोटली बनानी है। और फिर पोटली बनाने के बाद या तो आपको उसको बहते हुए जल में प्रवाहित कर देना है और या तो आपको पीपल के वृक्ष के नीचे गड्ढा खोद करके गाड़ देना है। या तो बहते हुए जल में प्रवाहित कर देंगे या पीपल के नीचे गड्ढा खोद करके गाड़ देंगे। ध्यान रखिएगा, ये उपाय इतना शानदार है आपके लिए, इतना बेहतरीन है आपके लिए कि हो सकता है कि तिरालीस दिन जब ये आप उपाय कर रहे होंगे इसी बीच में आपका काम हो जाएगा, आपको रिजल्ट प्राप्त हो जाएगा। अगर इसी बीच में आपका काम हो जाता है तब भी उपाय छोड़ना नहीं है, उपाय निरंतर करते ही जाना है। ध्यान रखिए, उपाय छोड़ेंगे तो आपको नुकसान होगा, उपाय छोड़ना नहीं है, उपाय नियमित रूप से आपको करते ही जाना है। तो ये, और अगर नहीं होता है तो तुरंत ही तिरालीस दिन पूरा होते होते आपका काम जरूर हो जाएगा प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने का। तो ये बड़ा सुंदर उपाय है। लेकिन हाँ, एक चीज़ ध्यान रखना है जो बताना भूल गया, जब उसको खोद करके गाड़ रहे होंगे या जल में प्रवाहित कर रहे होंगे तो क्या करेंगे, उसको करते वक्त ओम नमः शिवाय इस मंत्र का जप करते रहेंगे, चाहे वो प्रवाहित कर रहे होंगे और चाहे खोद करके गाड़ रहे होंगे। क्या जप करेंगे? ओम नमः शिवाय इस मंत्र का श्रद्धा से जप करते जाएंगे, आप देखेंगे आपकी मनोकामना पूर्ण हो जाएगी, आपका काम हो जाएगा। सोचा एक सुंदर सा वीडियो है तो आपको तैयार करके देता हूं ताकि आप लोगों के काम आ जाए। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।